कुक विद फरा को सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल के आइकन को ज़रूर दबाइए, तभी मेरे लेटेस्ट वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलेगा। It's totally.
अस्सलाम वालेकुम। आज मैं आपके साथ egg korma बनाने की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। अक्सर जब भी हमें कन्फ्यूज़न होता है आज खाने में क्या बनाया जाए या फिर घर पर सामान अवेलेबल नहीं होता, तो एक ऑप्शन हमारे पास हमेशा होता है, वो है egg korma. ये बहुत ही ईज़िली, बहुत ही क्विकली बनकर तैयार हो जाता है और बहुत ही टेस्टी और डिलीशियस बनता है। तो आइए देखते हैं इसको बनाने के लिए हमें क्या क्या इंग्रेडिएंट्स चाहिए हैं। egg korma बनाने के लिए मैंने पाँच उबले हुए अंडे लिए हैं। अंडे की क्वांटिटी आप अपने हिसाब से ले सकते हैं। अब अंडों को हमें प्रिक कर लेना है। यहाँ मैं फोर्क से इसे बहुत अच्छे से प्रिक कर ले रही हूँ। आप इसे टूथपिक से भी प्रिक कर सकते हैं। इसे हमें प्रिक कर लेना होता है जिससे कि इसमें मसाला एब्जॉर्ब हो जाए अंडों में। अब इसमें हम वन थर्ड टी स्पून लाल मिर्चों का पाउडर ऐड कर देंगे, वन थर्ड टी स्पून हल्दी पाउडर ऐड कर देंगे और वन थर्ड टी स्पून नमक ऐड कर देंगे। और इसे इसी तरह बहुत अच्छे से हमें टॉस कर लेना है जिससे कि अंडों में मसाला एब्जॉर्ब हो जाए। इससे अंडा हमारा फीका नहीं लगता, मसाला अंदर तक इसमें एब्जॉर्ब हो जाता है। अब इसे हमें पाँच से दस मिनट तक रख देना। अब चलिए हम ग्रेवी के इंग्रेडिएंट्स आपको दिखा देते हैं। दो मीडियम साइज़ का अनियन लिया है जिसे मैंने फाइन चॉप कर लिया है। नौ से दस काजू लिए हैं, दो हरी मिर्च ली है। इन सभी को डालकर मिक्सर ग्राइंडर में हमें पीस लेना है। हंड्रेड ग्राम के करीब दही लिया है। वन टेबल स्पून जिंजर और गार्लिक पेस्ट लेंगे। और यहाँ कुछ साबुत मसाले हैं जिसमें चार लौंग लिए हैं, पाँच से छः काली मिर्चें लेंगे, दो हरी इलायची लेंगे, एक दालचीनी का टुकड़ा लेंगे और दो तेज़पत्ता लेंगे। और यहाँ कुछ पाउडर मसाले हैं जिसमें वन टेबल स्पून धनिया पाउडर, वन टेबल स्पून नमक, वन टेबल स्पून गरम मसाला पाउडर, हाफ टेबल स्पून हल्दी पाउडर और वन टेबल स्पून लाल मिर्चों का पाउडर लेंगे। अब चलिए इसे हम बनाना स्टार्ट करते हैं। एक पैन में मैंने हंड्रेड एम एल के करीब ऑयल ऐड कर दिया है। ऑयल हमारा प्रॉपरली गर्म हो चुका है। अब इसमें हम सभी अंडों को ऐड कर देंगे। यहाँ मैंने ऑयल ज़्यादा लिया है क्योंकि इसी तेल में हम ग्रेवी तैयार करेंगे, इससे बहुत अच्छा फ्लेवर आता है ग्रेवी में। एक एक करके मैंने इसमें सभी अंडों को ऐड कर दिया। अब गैस की फ्लेम को हमें मीडियम टू लो कर कर सभी अंडों को बहुत अच्छे से फ्राई कर लेना है। अंडों को मैंने प्रिक किया है इसीलिए अंडा हमारा छिटकेगा नहीं। आप देख सकते हैं अंडों को मैंने गोल्डन पिंक कलर होने तक फ्राई कर लिया है। गैस की फ्लेम को मैंने मीडियम टू लो रखकर इसे तकरीबन चार से पाँच मिनट तक बहुत अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब इसी स्टेज पर हमें अंडों को निकाल लेना है। अब सेम पैन में और सेम ऑयल में हम प्याज को ऐड कर देंगे। जो फाइन चॉप की थी प्याज को उसे ऐड कर देना है और प्याज को हमें बहुत अच्छे से फ्राई कर लेना है। गैस की फ्लेम को हाई टू मीडियम कर कर प्याज को हमें फ्राई करना है।
प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई करना है। फिर प्याज हमारी बहुत अच्छे से फ्राई हो चुकी है। अब प्याज को हम निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। फिर इसे हम मिक्सर ग्राइंडर में डालकर इसका पेस्ट तैयार कर लेंगे। अब सेम ऑयल में हम सभी साबुत मसालों को ऐड कर देंगे और इसे बस एक मिनट के लिए सौटे करेंगे, जिससे कि मसालों को फ्लेवर तेल में रिलीज़ हो जाए। एक से दो मिनट तक सभी मसालों को मैंने बहुत अच्छे से फ्राई कर लिया। अब इसी के साथ इसमें हम सभी स्पाइसेस पाउडर को ऐड कर देंगे और गैस की फ्लेम को लो कर देंगे, जिससे कि मसाला हमारा जले नहीं। और इसे हम लगातार चलाते रहेंगे और इसमें तकरीबन दो से तीन टेबल स्पून के करीब पानी ऐड कर देंगे, जिससे कि मसाला हमारा जले नहीं। अभी इसमें मैं ज़्यादा पानी ऐड नहीं कर रही हूँ और मसालों को हमें एक से दो मिनट तक बहुत अच्छे से पका लेना है। अब इसी के साथ हम इसमें जिंजर एंड गार्लिक पेस्ट भी ऐड कर देते हैं और इसे बहुत अच्छे से फ्राई कर लेंगे, जिससे कि जिंजर और गार्लिक में जो ड्राई स्मेल होती है वो ख़त्म हो जाए। सभी को मैंने बहुत अच्छे से फ्राई कर लिया है। आप देख सकते हैं मसाला हमारा बहुत अच्छे से फ्राई हो चुका है। अब इसी के साथ हम इसमें दही ऐड कर देंगे। दही को आप बीट कर कर ही ऐड कर लीजिएगा, जिससे कि इसमें लम्स वगैरह ना रहें। और गैस की फ्लेम को हमें हाई कर कर दही को फ्राई कर लेना है, जिससे कि दही हमारी फटे नहीं। दही को हमें लगातार चलाते रहना जब तक कि तेल हमारा ऊज़ आउट ना हो जाए। तेल हमारा ऊज़ आउट हो गया है। अब इसी के साथ हमें इसमें अनियन पेस्ट और काजू और हरी मिर्च का पेस्ट ऐड कर देना है। यहाँ मैंने सभी को एक साथ पीस लिया है, जैसा आपको कन्वीनियंट लगे आप इसे अलग अलग भी पीस सकते हैं। यहाँ मैंने साथ में पीसा है। और इसे अब हमें बहुत अच्छे से तकरीबन पाँच से सात मिनट तक गैस की फ्लेम को लो करके इसे हमें फ्राई कर लेना जब तक कि तेल हमारा ऊज़ आउट ना हो जाए। पाँच से छः मिनट तक सभी मसालों को मैंने बहुत अच्छे से फ्राई कर लिया है। आप देख सकते हैं तेल हमारा सरफेस पे आ चुका है और ग्रेवी भी हमारी दानेदार हो चुकी है। कोरमे की ग्रेवी बहुत दानेदार होती है, तभी कोरमे में बहुत अच्छा टेस्ट आता है। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर, ग्रेवी हमारी बहुत दानेदार बनकर तैयार हुई है। अब इसमें हमें सभी अंडों को ऐड कर देना है जो फ्राई करके रखे थे और मसालों के साथ अंडों को बहुत अच्छे से मिला लेना है और तकरीबन इसे हमें दो से तीन मिनट तक बहुत अच्छे से फ्राई कर लेना है, जिससे कि
अंडा मसाले को एब्जॉर्ब कर ले।
अब इसी के साथ मैं इसमें एक सौ अस्सी एम एल के करीब पानी ऐड कर रही हूँ। यहाँ हमें ज़्यादा पानी नहीं ऐड करना है क्योंकि कोरमे की ग्रेवी थिक होती है। अब इसे हम ढककर तकरीबन आठ से दस मिनट तक कुक कर लेंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम टू लो कर कर इसे हमें कुक करना है, जिससे कि अंडा मसाले को एब्जॉर्ब कर ले। आठ से दस मिनट तक मैंने इसे बहुत अच्छे से कुक कर लिया है। आप देख सकते हैं तेल हमारा बिल्कुल ऊज़ आउट हो चुका है और इसका कलर भी आप देख सकते हैं और इसका टेक्सचर भी देख सकते हैं। ग्रेवी हमारी कितने दानेदार बनकर तैयार हुई है। कोरमे की ग्रेवी बहुत दानेदार होती है। चलिए इसे हम सर्व कर लेते हैं। आप देख सकते हैं egg korma हमारा कितना ज़बरदस्त बनकर तैयार हुआ है और ये देखने में कितना शानदार लग रहा है।
I hope आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी। अगर पसंद आई हो तो इसे एक बार आप ज़रूर से बनाकर ट्राई करिएगा। रेसिपी अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर से कर लीजिएगा, फैमिली फ्रेंड में शेयर भी कर लीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम है तो वन टाइम सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Thank you.